आज के इस वीडियो में हम न्यूबॉर्ण बेबी के लिए मंगे क्या पना कर तयार करेंगे तो इसके लिए हमने इसे यहां तक बुन लिया है स्टार्टिंग में सलाई में हमने 90 फंदे डालतें के बाद में 2 उल्टे और 2 सीधे फंदे बुनते हुए हमने यहां तक इसे अब यहां से हम आगे की बुनाई करेंगे दो उल्टे और 2 सीधे फंदे से हमने इसे बना कर तयार करा यहां तक जिससे कि इसमें काफी स्ट्रीच आज़ता है तो पहनने में बच्चे को आसानी रहेगी इसलिए आप चाहें तो एक सीधे और एक उल्टे का भी आप बना सक साथ का सुल्टे करते हैं यहां पर यह ऱ्छे arms बनाने के बादने के बाद में हमने यहां पर यहां पर से पादने का से इस इसे रिपीट ना है तो हमने अल्टे साईड यह के बनाई चेंज कर रहा है इसका प्ध्यान रखें जिससे की सीधे साइड हमारे पास ये color finishing से यहां पर attach हो गया है तो हमने स्टार्टिंग में 90 फंदे लिये थे सलाई में तो अब यह हमारे पास 90 फंदे हैं सलाई में तो इनको हम 3 पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं 30 फंदे इधार 30 इधार और 30 बीच में तो तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे तो पहले हम ये वाले जो 30 फंदे हैं इनको हम बुन लेते हैं तो इनको हमें सीधा फंदा बुनना है तो ये 1 पहला फंदा हम उतार लेता है असे ही 2 फंदा है सिधा बुनेगे अब यहाँ से 2 उल्टे और फिर 2 सीधे फिर 2 फंदे उल्टे और 2 सीधे तो आप फंदे देख सकते हैं कैसे हम बुन रहे हैं ये दो फंदे हैं ये उल्टे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे ऐसे हमें फंदे बुनने हैं अब देखे ये दो फंदे सीधे हैं धागे को पिछे करेंगे और ये जो सीधे फंदे हम बुन रहे हैं ये हम फ्रंट लूप स यहां से फ्रंट लूप से यहां सी पूंदी यहां से फ्रंट्य रहें को के हैंती हुआ क्यों के लिए कि दो है और यहां से ऩो पर दिखे ओमने यहां यहां पर व्युटे और थीश पूंदे वंहालोlles तो देखे, ये वाला फंदा हमने बुना, नेक्स्ट फंदा हमने बुना, अभी जो पहले वाला फंदा है, इसे हम इस फंदे के उपर से गिरा देंगे, तो यहाँ पर हमने एक फंदा हमने बंद कर लिया है, अभी नेक्स्ट फंदा बुनेंगे, और इस वाले फंदे को इसक कि उपर से हम ऐसे गिरा देंगे तो ऐसे हमें 30 फंदे बंद करने हैं कि यहां पर यह फंदे जो हैं वो बंद होते जा रहे हैं तो ऐसे हम 30 फंदे बंद कर लेते हैं कि तुदिकान हम यहां पर 30 फंडे बंद कर लिये हैं और अब हमारे पास इस साइड या 30 फंडे बंद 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 लेते हैं तो यह फंदा सीधा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे अभी दो उल्टे है नेक्स्ट दो सीधे हैं तो इनको हम सीधा बुनेंगे इनको हम सीधा घुकार है तो इसे हम यह थीधा है अब यहां तक सारी फंदे हमने बुनलिये है अब हम इस साइड से बुनेंगे तो जो उल्टे फंदे हैं उनको हमें उल्टा बुनना है और जो सीधे फंदे हैं उनको हमें सीधा बुनना है देखिए यहाँ पर फंदा हमने उतार लिया नेक्स्ट फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा ही बुनेंगे अभी नेक्स्ट दो फंदे सीधे है अभी दो फंदे उल्टे है तो ऐसे ही बुनते हुए पहले हम ये तीस फंदे बुन लेते है अब यहां पर हमने जो तीस फंदे बंद कर दी थी वह फंदे हमें फिर से उठाने हैं तो यहां से हम सलाई में फंदे डाल लेते हैं तो जो भी तरीका आपको आता हो फंद उठाने का उस तरीके सा फंद उठा लें यहां पर हम सिंपल तरीके से ऐसे इस तलाई में फंद डालेते हैं तीस फंद डालें तो एक फंद हमने डाला इदो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदर, पंरे, सोले, सत्रे, अठारे, गुनिस, बीस, इक्किस, बाईस, तेईस, चोईस 25, 26, 27, 28, 29 और ये 30 30 फंदे हमने सलाई में वापस से डाल लिए हैं, जो हमने बंद कर दिये थे और अब यहां से, अब ये जो 30 फंदे हैं, ये हम बुन लेंगे दो उल्टे और दो सीधे फंदे बुनते हुए तो ये दो फंदे उल्टे हैं, तो इसको हम ये उल्टा बुनना है नेक्स्ट फंदे सीधे हैं, तो इनको हम सीधा बुनेगे फिर नेक्स्ट उल्टे और नेक्स्ट तो सीधे, ऐसे ही हम ये सारे फंदे बुन लेते हैं देखिए हमने यहां तक ये सारे फंदे हमने बुन लिये हैं, अब हम फिर से क्याप के सीधे साइड आ गया है तो अब इस साइड से हमें वापस से वैसे ही बुनना है दो उल्टे और दो सीधे फंदे बुनते हुए और यहां पर यह जो हमने तीस फंदे वापस से उठा लिये हैं इनको भी हमें वैसे ही बुनना है दो उल्टे और दो सीधे फंदे बुनते हुए तो ऐसे ही हमें बुनत जलाना है जतारी है है यहां तक हुआ पहला पूना पिद्व चाहिए है है किद्ध करेक कर Ada फroze फ्रोप लिखा अब सीधे बुन लेगी तो अब 2 फंदे हमें उल्टे बुनने हैं कि एक फंदा हमें उल्टा बुना और चेल दो फंदा उल्टा बुने लिया अब नेक्सट दो फंदे हम सीधे बुने इमें तो इनको आप आराम से बुने यह फंदे हमने उठाये हैं अभी वापस से डाले हैं तो इनको बुनने में आपको थोड़ी परिशान ही हो सकती है लिकना आप आराम से बुन लें इनको तो एक फंद हमने सीधा बुना और यह दो फंदे अभी नेक्स्ट दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे फिर दो सीधे ऐसे ही बुनते हुए हमें यहां तक सारे फंदे बुन लेने हैं तो देखिए हमने इसे यहां तक बुन लिया है और अब यहां से हम कलर चेंज करेंगे तो यह उल्टा साइड है कैप का हमेशा बैक साइड से हम कलर चेंज करेंगे और सारे फंदे हमें उल्टे-उल्टे ही बुनते जाना है यहां से हम यह ब्राउन कलर है इससे बुढ़ना स्टार्ट करेंगे यहां से हमने यह ब्राउन कलर अटैच कर लिया है और बैक साइड से सारी फंदे उल्टी-उल्टी ही बुनते जाना है ऐसे हम यह सलाई कम्प्लीट करेंगे तो देखिए हमने इसे यहां तक बनाकर कम्प्लीट कर लिया है तो यह उपर वाला कैपला पार्ट हमने यहां तक बना लिया है और इसकी हाइट हम आपको दिखा देते हैं यहां पर लगबल हमने चार इंच तक इसे हमने यहां पर बुन लिया है अब यहां से हम डिक्रीस रांड स्टार्ट करेंगे यहां से हम छे फंदे बुन लेंगे और छे फंदे बुनने के बाद में हमें एक फंदा घटाना है यहां से यह तो फंदे पहला फंदा हमने बेना बुने से उतार लिया next फंधा सीधा है तो इसमें हम सीधा बुनेंगे तो दो फंधे होगे टीन चार प् jam और यह 6 तीन और तीन6 ख्यषय फंदे की हमने बुन लिये हैं और अब यहां से हम 1 फंधा घटा आएंगे तो next दो फंदे हमारे पास उल्टे है तो इन दोनों फंदोंगों एक साथ बुनेंगे और उल्टाई हमें बुनला है। यहां पर हमने एक फंदा घटा लिया है तो इनको सीधा बुन लेते हैं यो यह एक दू फंदेे उल्टे है, इनको उल्टाई होगे, तीन चार और यह पाच और ये छे छे फंदे बुन लिए हमने अब ये दो फंदे उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बुनेंगे लेकिन इनको हम एक साथ बुनेंगे जिसे कि एक फंदा यहाँ पर कम हो जाएगा तो यहाँ पर हमने फिर से एक फंदा घटा लिया है इसी तरह से बुनते हुए हमें ये first decrease round complete करना है यहां से फिर से हम next développement एक साथ बुनेंगे इसी तरह से बुनते हुए हमें यहां तक complete करनी है फोली आपक क्लावला हम on केंड़ा से प्लावा गार से प्लोट सीखा अब हमें तक प्लोट कर लिया है ब मुझने अब हमें से कलर हम यहां पर चैंज करने वाले हैं रहे हैं तो इस साइठ को यहां तक करने वान avier ड changing color ऑगर मुझे यहां सीधें से फंदे को बुने यहां से हम चेंज लेगे को हर भार की तो सतुम हम सारी फंदे फंदे की बुन लेते हैं इस साइड से हमें फंदे घटाने नहीं है, जितने हैं उतने बुन लेने हैं, तो ऐसे ही बुनते हुए, हम यह सलाई कम्प्लीट कर लेते हैं, देखे हमने ही सलाई कम्प्लीट कर लिए है, अब यहां से हम सैकेंड दिक्रीस राउंड स्टार्ट करेंगे, तो इक कैप का सीध को सीधे हैं इस साइड से हमें उल्ट्र ubiquisida when do you come in a complete करना है तो पहले हम ने च्पंदे वुनकर एक गटाया था इस बार हम पाच्पन्देफ उनकर एक प Damnदा घटाएंगे यहाँ पर पहला फंदा हमने विना बुने से उतार लिया है और यह वाला फंदा सीधा है तो इससे हम सीधा बुनेंगे यहाँ पर यह दो फंदे उल्टे हैं इनको हम उल्टा बुन लेते हैं तो यहाँ पर side के चार फंदे बुनने के बाद में हम यहाँ पर एक फंदा घटा लेते हैं पहले तो यह दो फंदे सीधे हैं यहाँ पर तो इनको हम एक साथ बुन लेते हैं जिसे कि एक फंदा यहाँ पर कम हो जाएगा तो दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे सीधा त हम पाँच फंदे बुनकर एक फंदा घटाएंगे तो यह पिछले राउंड में हमने घटाया था एक फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा ही बुनेंगे यह हमने एक फंदा बुन लिया है, अब नेक्स दो फंदे सीधे हैं, तो यह दो फंदे बुने, यह तीन, नेक्स दो फंदे उल्टे हैं, चार, पांच, पांच फंदे बुनने के बाद में हमें एक फंदा घटाना है, तो अब नेक्स दो फंदे सीधे हैं, तो इनको हम एक सा बुनने हैं, एक फंदा बुन लिया, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे बुनने के बाद में फिर से हम एक फंदा घटाएंगे, इसी तरह से हम ये रो भी कम्प्लीट कर लेते हैं, देखें, ये सलाई हमने यहां तक कम्प्लीट कर ली है, और अब ये केप का उल्टा साइड है, तो इस साइड से जो फंदा जैसा है, उससे हम वैसा ही बुन लेंगे, उल्टी फंदो को उल्टा बुनेंगे, और सीधी फंदो को हम सीधा बुनते हुए, ये रो हम यहां तक कम कर लिए है अब यहां से हम थर्ड डिक्रिज राउंड स्टार्ट करेंगे यहां से यह फंदा हमने तार लिया नेक्स्ट फंदा हमारा सीधा है तो इसे हम सीधा ही बुनेंगे यहां से दो फंदे हम एक साथ बुन लेते हैं यहां पर हमने एक फंदा घटालिया है तो यहां पर हमने एक फंदा घटालिया है तो यहां पर हमने एक फंदा घटालिया है तो यहां पर तो हमने एक फंदा घटालिया है और अब यह वाला फंदा जो है यह सीधा है इसे हम बुटा बुनेगे दीकिआ दो फंदें ने बुन लिये क्या आप इनको हम सीधा बुने थेंग कर्फ में और दोनों को एक साथ बुने अपर फंदे एक फंदा यहांपर घटा लिया है अब दे कि फिर से हम चार फंदे भुनेंगे तो यह पिछली राउन में यहां सखिन ऐसी ते खुणते हुए हमें यह वाली रोख कंपलीट करनी है आप यहां थालाइभी हमें यहां तक स्पाथ कर ली रिए अब यहां से हमें कलर चेंज करना है तो यहां से हम यह क्रीम कलर अटाच करेंगे तो सारे फंदे हमें उल्टे-उल्टे ही बुन लेने हैं इस साइड से हमें फंदे गटाने नहीं है तो यहां से हम यह धागा चेंज कर लेते हैं तो क्रीम धागे से हम सारी फंदे उल्टे-उल्टे ही बुन लेते हैं ऐसे ही बुनते हुई हम यह सलाई कम्प्लीट कर लेते हैं तो देखिए हमने यह सलाई यहां तक कम्प्लीट कर ली है और अब यहां से हम नेक्स्ट डिक्रीस राउं स्टार्ट करेंगी यहां से यह दिखिए यह पहले जो दो फंदे हैं यह सीधे हैं तो यहां पर यह दो का हम एक कर लेते हैं और अब नेक्स्ट फंदा उल्टा है इस बार हमें तीन फंदे बुनने के बाद में एक फंदा हमें घटाना है तो यह वाला तो हमने घटा लिया है, अब यहां से हम स्टार्ट करेंगे, तीम फंदे बुनेंगे, यह उल्टा है, तो यह हमने इसे उल्टा बुना, नेक्स फंदा सीधा है, इसे हम सीधा बुनेंगे, दो फंदे बुन लिए, अभी नेक्स फंदा सीधा है, इसे हम उल्टा तो यह दोनों फंदे सीधे हैं, इनको हम एक साथ बुनेंगे, सीधा बुना हमने, हमने एक फंदा थटा लिया है, अभी नेक्स फंदा उल्टा है, यहांने बुना एक फंदा, नेक्स फंदा सीधा है, यह दो, यह उल्टा है, तीन फंदे बुन लिये, अभी नेक्स दो तो इनको हम एक साथ पुनेगे तो ऐसे तीन फंदे बुनने के बाद में हम एक फंदा घटाएंगी इस राउन में तो ऐसे ही बुनते हुए हम यह जो पर लेते हैं तो देखें यह वाला decrease round भी हमने यहां तक complete कर लिया है अब यहां से हम cap का उल्टा side है इस side से हम जो फंदा जैसा है उसे वैसा ही बुन लेते हैं उल्टी को उल्टा और सीधी को सीधा तो अब यहां पर यह वाला फंदा हमारे पास उल्टा है इसे तो हम ऐसे ही slip करेंगे और next फंदा सीधा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे अभी next फंदा उल्टा है इसे हम उल्टा बुनेंगे और next फंदा सीधा है इसे हम सीधा बुनेंगे फि next फंदा उल्टा नेक्स फंदा सीधा ऐसे ही पुंते हुए हमें ये सलाई भी कंप्लीट कर लेनी है देखिए हमने ये सलाई भी यहां तक कंप्लीट कर ली है अब यहां पर हमारे पास फंदे आगे हैं एक उल्टा और एक सीधा फंदा देखिए सीधा फंदा है फिर नेक्स फंदा ये उल्टा है फिर ये सीधा ये उल्टा फंदा है तो एक सीधा एक उल्टा फंदा इस तरह से मारे पास सब फंदे आ गये हैं सलाई में तब यहां से हम next decrease round start करेंगे तो यहां पर हम दो दो फंदे एक साथ बुनते हुए हम यह जोग कम्प्लीट करेंगे तो यहां पर दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे, इसको हम उल्टा ही बुन लेते हैं, दो फंदे हमने एक साथ बुने, फिर से हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर से हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ऐसे ही बुन्दे हुए हम की रोग कम्प्लीट कर लेते हैं, तक आप्गि सेां हमने हाँ और अब इस write से हमारे पास सारी बढ़ने कि सने क्रमाद Wochen कि पुझ भाइ और लेते हैं एक किई ly के इसक अब कि शेख मिने कप्रीड आइए कि अ जाब से हमे पॉत मैं लिए पुझ यह पफ्रकों क्दूंतिähते हें तो चाही कर आप 20 हुआ किनिये सलाइब हमें कम्पलीट कर ली है अब यहां से हम लास्ट डिक्टरेस्टो स्टार्ट करेंगे तो यहां से फिर से हमें yet object 묶्पाइब हिसके हमें कि दो पंद्ध उनने है कि उलते ही पुन रहे हैं ऐसे बुनते हुए हम यह सलाई कम्प्लीट करेंगे तो देखिए हमने यह वाली सलाई भी कम्प्लीट कर लिए है और अब इस साइड से यह सारे फंदे हम सीधे बुन लेते हैं कि अब इक सलाई में बहुत ही कम्प्ली बचे हैं और फंदे को हम ने से कट कर लिया है Americas 민 रख लिया है क्योंबुक्त अइसन से ने नियान करेंगे और इस दाजाई में हमden यह यह शूई लगा लिए है अब इस सारे फंदे द जो सलाई में हैं वहल्दू में ले ले लेते हैं यह हमने सारे फंदे सुई में ले लिए हैं और अब यहां से हम इस पर सिलाई लगाएंगे यहां से इस दागे को हम एक बार और इन सारे फंदों से निकालेंगे और यहां से इन फंदों को हम खीच देंगे जिसे की अच्छी तरह से यह बंद हो जाएं और अब उल्टा साइड पहार की तरफ रखते हुए और सिदा साइड अंदर की तरफ रखते हुए यहां से हम इसके उपर सिलाई लगा कर इसे बंद कर देते हैं यहां पर यह वाला धागा भी हमने कट कर दिया था यहां से हम इसके उपर सिलाई लगा लेते हैं तो देखे हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और एक्स्टा धागे को हमने बुनाई में दबा कर यहां से कट कर दिया है अब हम इसे राइट साइड टर्न कर लेते हैं राइट साइड से भी आप देख सकते हैं फिनिसिंग से सिलाई लग गई है इस तरह से यह हमारे न्यूबॉर्ण बेबी के लिए मंगी क्याप पन कर तयार हो गई है यह काफे स्ट्रीचिबल है इसे की बच्चे को पहनाने में आसानी रहेगी इसे की बच्चे कर तक है यहां रहे भाल कर तक हमारे नियू है जुछ तक हमारे नियू जानी रहे इस आ लिए मंगी को प्ना दोरे स स्ट्रीव चना जाएं अर्ग्द को उणाएंगे।